वेलकम बैक टो मैं यूटूब चैनल दोस्तों बासुरी तो ऐसा इस्टूमेंट है जिसे बच्चों से लेकर बोटे दक्स सब जानते हैं कहा जाता है कि बासुरी का इतियात बहुत पुराना है और जर्मनी में कई हजार साल पुरानी बासुरी भी पाई गई है कहा जाता है कि खोजी गई सबसे पुरानी बासुरी गुफा में रहने वाले भालू के हड़ी से बनाई गई जो इसनवेनिया के डिवजेब में पाई गई लेकिन इन सब बातों के बारे में कोई दावा नहीं करता है कि ये सच है ये नहीं दोस्तो इस बात में कितनी सच्चा ही है ये हम नहीं जानते लेकिन अगर हम हिंदुस्तान में बासुरी की बात की जाए तो यहां के एक सहर पिलिवीद में बासुरी का बहुत पुराना इतिहास है तो आज हम है हिंदुस्तान के सूबा के सहर पिलिवीद में जो बासुरी बन कर रिकॉर्ड बनाया था और यहां के समसाद एहमा साहब को qui के लिक्ली कई अवोर्ड मिल चुके है इस सिल्सिन में हम एक बासुरी मे-कर के कार खाने में आये हैं जो सहर का एक बड़ा बासुरी कार खाना माना जाता है आए जानते हैं कि कैसे बासरी को बनाया जाता है और कितने तरह की बासरी होती है अभी हमारे साथ यहां के ओनर मिस्टर अर्मान सहाब है तो अर्मान सहाब बहुत-बहुत स्वागत हमारे इस चैनल पर पहले आप अपने कार खाने और इस कांट के बारे मे में बताए देगी मेरी कंपनी का नाम है नभी आइंचंस और मेरा काम कम से कम तेर सो साल पुराना है मेरे परदाजी के टाइम से अच्छा इसको अब मैं समाल रहा हूं पिछले साथ-आठ साल से जी और यह मेरा जो काम है यह मतलब यह समय लिए आपके पूरे ऑल ओवर इंड से यह बेस प्लूट का पहां से हमारे सभी बेस बंती है इस तो अल्मोस्ट वेराइटी जो अभी करेंडली हमारे पास मौझ और हम सब्हां बनाते हैं कस्टूमर की कस्टुमाइजेशन होती हैं तो दो पने शुर्वाली मात दो बात जब आती है वाली मात इसकर आप आहता है णहसे आज से एनी सालों से हमारा माल आपके सेंपल है मैं निकालते हैं पूरा पารफेक्ट हमारी बने दो इसके लिए बहुत सारे वास्री में होते हैं बासरी में और कोड़ा में बाप में आपको ही चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं और यहां है दूसरा गुदाम जिहां पर बाहरी बनाने के लिए मार रखा गया है तिकली और मेइड़ा ब्हूरी बनाए जाती है और यहां पर पलास्टी की बास्टरी बनाती है बास्री तो बनती है और एए तीसरा गुदाम यहां पर काफी सारी गुदामफिकों इंसे घाफियों पॉिस्ट पर कॉंसे हो THAT चुहां ये हाफ तौह है जिल लोगों को बासरी का सैट जाहिए है उनके लिए पास में स्ट्रेट साइट दोनों का आपको प्रोफेशनल में डल का सैट में इस से टम्स बनाई जाती है यह जुन है यह भी तैयार नहीं है मेरे पास अच्छा अच्छे ओर्डर पर ही तैयार करते है तो पाइप होता है एक्रेलिक पाइप ये उसकी वासुरी ये देखी कितनी खुबसूरती से बनाया गया है से मिडल की साइड़ फ्लूट है प्रोफेशनल साइड फ्लूट है सी मिडल की एक्रेलिक में और यह मिश्टर समसाद एहमद साहब जो फिल्पिन सहर के मसूर उबासुरी वादक है तो आईए और इनसे बात करते और सुनते है कि एक्रेब में सुनते है समसाथ जी एक बासुरी वादक बासुरी मेकर के साथ साथ संगीत छिक्षक भी है तो आप संगीत की सिक्षा भी देते हैं इस्टूडन्ट को आपको बासुरी के बारे में क्या कहना है और प्रदक से मुझेश दिया गया जिक्त नभी एंटसंस उत्तरपरदेश में नहीं हमारे भारत में पूरे भारत में पूरी दुनिया में एक नभी एंटस्तान के नाम से बासुरी विक्ति से ओरते हैं पूरे यह आते हैं कि में एक दो करें दो करेंगे अपने के नाम नभी एंतर्स मैनुफेक्चर अकी गूह देखना पड़ता विक्ति सब्सक्राइब करना पर इसको रवड़का होता है और कॉक्न पैसा जनल आता है इसका बनाव लगा देते हैं बाकी मेजरमेंट करना जो होल किया गया है नापकर किया गया है इसका फूरा मेजरमेंट होता है और इसका यहां सुरा कर दिया यहां कर दिया जहां चाहिए वहां कर दिया ऐसे कुछ नहीं होता है इसका फूरा मेजरमेंट होता है इसका सारा मेजरमेंट मेरे माइंड में मैक अब रहता है कि कौन से एम में में कितनी वासी कहां पर सुरा कि अपनी इसमें होना है यह प्रॉपर ट्यून में है यह प्रॉपर ट्यून में इसमें अपना बास में है इसका साउंड अगर मैं आपको चेक करवा देताऊ हूं यह आएगा बासुरी पे लिखाए ये बेस इन बासुरी की लंबाई होगी 30 इंच अपने पास मिलेगी आपको 44 इंच तक की बासुरी मिलेगी अगर आपको बासुरी के बारे में ज़्यादा जनकारी चाहिए तो इनका कॉंटेक्ट नमर डिस्क्रिप्शन में आप जाकर देख सकते हैं